नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मुख्यमंत्री सारथी योजना का Cm Hemant ने किया शुभारंभ। Jharkhand में अब प्रखंड स्तर पर युवा हुनरमंद बनेंगे। शनिवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने आर्यभट्ट सभागार में आयोजित कार्यक्रम से इसकी शुरुआत की है। मुख्यमंत्री सारथी योजना के तहत शुरू हुई इस अभियान के पहले चरण में 80 प्रखंडों के 80 केंद्रों में युवाओं को कौशल प्रशिक्षण मिलेगा। इस मौके पर सीएम ने ऑनलाइन प्रशिक्षार्थियों से बात करते हुए एक हज़ार उनचालीस लाभुकों के बीच तेरह लाख तीन हज़ार पाँच सौ रुपये का रोजगार प्रोत्साहन भत्ता और परिवहन भत्ता के रूप में इक्कीस सौ अठहत्तर लाभुकों के बीच ग्यारह लाख सतासी हज़ार आठ सौ चालीस रुपये डीबीटी के माध्यम से जारी किया। इस मौके पर आयोजित कार्यक्रम में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के अलावा ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम और श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता मौजूद थे। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा है कि Jharkhand के लोग शर्माते ज़्यादा हैं, ऐसे में काम करने के लिए शर्माएंगे तो भूखे मर जाएंगे। काम भगवान होता है, इसलिए काम से शर्माना नहीं चाहिए। Cm Hemant सोरेन ने युवाओं को हुनरमंद बनने की अपील की है। आदिवासियों पर हिंसा रोकने को कदम उठाए मुख्यमंत्री। मणिपुर में जातीय समूहों के बीच जारी हिंसा पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को पत्र लिखा है। उन्होंने राष्ट्रपति से इस विकट परिस्थिति में आगे का रास्ता दिखाने, न्याय सुनिश्चित करने और मणिपुर में शांति सद्भाव सुनिश्चित करने के लिए कदम उठाने की अपील की है। पत्र में लिखा है कि आदिवासी भाइयों और बहनों के साथ हो रहे बर्बर व्यवहार को रोकना होगा। मणिपुर को मरहम की जरूरत है। सीएम ने लिखा है कि वह दो महीने से जल रहे मणिपुर की स्थिति से व्यथित और चिंतित हैं। वहां कई जातीय समूहों में असुरक्षा की भावना उत्पन्न हुई है। चालीस हजार से अधिक लोग विस्थापित भी हो गए हैं और अस्थायी शिविरों में रह रहे हैं। कुछ निहित स्वार्थों की वजह से मौन समर्थन के साथ यह जातीय हिंसा बेरोक टोक जारी है। यह दुखद है। मणिपुर घटना के विरोध में Ranchi में महिला संगठनों का प्रदर्शन। मणिपुर की घटना के विरोध में Jharkhand में भी कई राजनीतिक दल लगातार विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। इसको लेकर राजधानी Ranchi में शनिवार को वाम दल की महिला विंग और अन्य महिला संगठनों से जुड़ी महिलाओं ने अल्बर्ट एक्का चौक पर विरोध प्रदर्शन किया। इस विरोध प्रदर्शन में बच्चियों से लेकर बुजुर्ग महिलाएं तक शामिल हुई। इस दौरान महिलाओं ने भाजपा सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की है और मणिपुर के सीएम को बर्खास्त करने की मांग की है। सेवा समायोजन को लेकर डीआरडीए कर्मियों ने की ग्रामीण विकास मंत्री से मुलाकात। सेवा समायोजन को लेकर शनिवार को डीआरडीए यानी जिला ग्रामीण विकास अभिकरण में कार्यरत कर्मियों ने ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम से मुलाकात की। Jharkhand राज्य जिला ग्रामीण विकास अभिकरण सेवा संघ के बैनर तले सभी मंत्री आवास पहुंचे थे।
कर्मियों ने राज्य सरकार पर उनकी मांगों की अनदेखी करने का आरोप लगाते हुए अन्य राज्यों की तरह Jharkhand में भी डीआरडीए के कर्मियों को दूसरे विभाग में समायोजन करने की मांग की गई। संघ के प्रदेश सचिव मानिक चंद प्रजापति की अगुवाई में ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम से मुलाकात कर शिष्टमंडल ने उन्हें ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन के जरिए राज्य भर के करीब 300 डीआरडीए कर्मियों को समायोजित करने का उन्होंने आग्रह किया है। यौन शोषण के शिकार बच्चों को न्याय दिलाने के लिए स्पेशल यूनिट। Jharkhand में नाबालिगों के यौन शोषण से जुड़े मामलों की तफ्तीश में तेजी लाने और पोक्सो एक्ट के तहत मुजरिमों को सजा दिलाने के लिए Jharkhand पुलिस एक स्पेशल यूनिट का गठन कर रही है। सीआईडी के तहत बनाई जाने वाली इस यूनिट में महिला पुलिस पदाधिकारियों और पुलिसकर्मियों की प्रतिनियुक्ति की जाएगी। बता दें, राज्य के सभी 606 थानों में स्पेशल महिला पुलिस की नियुक्ति की जाएगी। सीआईडी का प्रयास है कि पोक्सो के मामले में न सिर्फ जांच को गति मिले, बल्कि मौके पर अधिक से अधिक सबूत भी जुटाए जाए। यही नहीं, उपलब्ध ठोस सबूतों के आधार पर अभियुक्त को जल्द से जल्द सजा भी दिलाई जाए। Jharkhand बीजेपी की नई टीम जल्द। Jharkhand बीजेपी इन दिनों बदलाव के दौर से गुजर रही है। बाबूलाल मरांडी को बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष का कमान सौंपे जाने के बाद पार्टी में नए सिरे से प्रदेश कमेटी और जिलों की टीम बनाने की तैयारी की जा रही है। संभावित बदलाव को देखते हुए बाबूलाल मरांडी के नेतृत्व में बनने वाली बीजेपी प्रदेश कमेटी में स्थान बनाने के लिए इन दिनों बीजेपी प्रदेश कार्यालय में नेताओं का जमावड़ा लगा रहा है। नए प्रदेश अध्यक्ष के स्वागत के बहाने गणेश परिक्रमा में लगे कार्यकर्ता नेता अपना चेहरा प्रदेश अध्यक्ष तक एक बार जरूर दिखाने चाहते हैं। वे बताना चाहते हैं कि वो भी संगठन की जिम्मेदारी संभालने के लिए तैयार हैं। इन कार्यकर्ता नेताओं में सर्वाधिक संख्या झामुमो से बीजेपी में शामिल हुए लोग की है। हाथ में हुनर है तो कभी भूखे नहीं मर सकते, Cm Hemant. मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि चुनाव के वक्त मैंने कई वादा किया था, उन्हीं वादों में से एक यह है, इसके माध्यम से युवा हुनरमंद होंगे। प्राइवेट संस्थानों तक अभी तक करीब बीस हजार युवाओं को पहुंचाने का काम सरकार ने किया है। कौशल विकास हर इंसान के लिए ज़रूरत है। आज के दिन आपके हाथ में हुनर है तो आप कभी भूखा नहीं मर सकते। सीएम ने कहा है कि आज के दिनों में कार्यपद्धति में जिस तरह से बदलाव हो रहे हैं, उसमें यदि स्किल नहीं है तो आपकी स्थिति दिहाड़ी मजदूर जैसी हो जाएगी। मशीनीकरण के इस युग में स्किल्ड युवाओं की आज के समय में काफ़ी मांग है। शिक्षा के साथ साथ स्किल्ड होना मास्टर डिग्री जैसा है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन कार्यक्रम के दौरान केंद्र पर निशाना साधते हुए भी नजर आए। उन्होंने कहा है कि पहले किसान का बेटा फौज में जाता था, मगर जिस तरह से केंद्र सरकार ने सेना बहाली में बदलाव किया, उससे वहां भी नौकरी मिलना मुश्किल है। उसके बाद रेलवे और बैंक में नौकरी करते थे, मगर निजीकरण की वजह से वहां भी नौकरी मिलना मुश्किल है।
लातेहार के जंगलों से 40 किलो आईईडी बरामद। Jharkhand के लातेहार के गारू में सीआरपीएफ की 112 बटालियन टीम ने शुक्रवार रात नक्सली प्रभावित गारू थाना क्षेत्र के कुक्कू गांव के जंगलों से एक बम बरामद किया, जिसका वजन 40 किलोग्राम का था। सुरक्षा बलों को क्षति पहुंचाने के उद्देश्य से नक्सलियों ने इस बम को जमीन के अंदर प्लांट कर रखा था। सीआरपीएफ के बम निरोधक दस्ते ने इसे डिफ्यूज कर दिया है। बता दें, जवानों द्वारा चलाए गए सर्च ऑपरेशन में 80 फीट सेफ्टी फ्यूज, आठ प्रेशर सीरीज मैकेनिज्म व दो मीटर काला कपड़ा भी बरामद किया गया। सीआरपीएफ जवानों की ओर से कुक्कू जंगल में सर्च अभियान चलाया जा रहा था। सत्ता में रहने के बावजूद बीजेपी ने Jharkhand का कभी नहीं किया विकास। Jharkhand के विकास के लिए सरकार दृढ़ संकल्पित है। राज्य में लंबे समय तक सत्ता में रहने वाली भाजपा ने राज्य का विकास कभी नहीं किया। विकास के नाम पर एक ईंट तक रखने का काम नहीं किया, जिसके परिणाम स्वरूप आज विकास के मामले में पिछड़ा हुआ था। उक्त बातें आदिवासी कल्याण मंत्री चंपई सोरेन ने टाउन हॉल मरम्मती के लिए आधारशिला रखने के दौरान कही। उन्होंने कहा है कि राज्य में Hemant की सरकार आते ही कोरोना काल को छोड़कर काफ़ी कुछ विकास हुआ है। खासकर आधारभूत संरचना के विकास करने का कार्य किया जा रहा है। इसी में सरायकेला को विकसित करने का भी प्रयास है। Jharkhand में लगातार दूसरे साल अकाल की आहट। Jharkhand के अन्नदाता की आंखें में पानी है, बाकी सब सूखा है। खेत सूखे हैं, तालाब सूखा है। प्रति खेत में अकाल की आहट ने दरारें डाल दी है। सावन का महीने बीतने को है और भादो भी आ रहा है, बस मेघ ही नहीं आ रहे। बता दें, कई जिलों में उनहत्तर फीसदी तक कम बारिश हुई है। अकाल की आहट से एक बार फिर किसान परेशान हैं। कहते हैं कि सावन में बारिश से खेत पानी से भर जाते हैं और किसानों को उम्मीद दी हरियाली से, लेकिन Jharkhand में किसानों के मन की ये आस्था अब खंडित होने लगी। अन्नदाता का भरोसा बादलों पर से डगमगाने लगा है। ऐसा लग रहा है जैसे इस बार भी बादलों ने खेत के बदले किसानों की आंखों में बरसात की है। फिलहाल बारिश के आसार दूर दूर तक नजर नहीं आ रहे, जिससे किसान परेशान हैं। धन्यवाद।